जहिन सातियों वनसी का आल जाग इंदी चैनल में स्वागत हैं सातियों एक और वाइकेंसी निकली हुई है जो की एक वाइकेंसी बियस्प में निकली हुई है सातियों पोस्ट बता दें बियस्प एसाइ टेकिनकल कास्टेबल टेकिनकल की वाइकेंसी निकली हुई है आनलाइन कब से स्टार्ट है और क्या इजिविल्टी मांगा हुआ है योगिता और कितना पोस्ट है इस वीडियो में बताऊंगा तो साथियो आप लोग को बताने जा रहे हैं जो BSF SI टेकिनकल कास्टेवल टेकिनकल आनलाइन फार्म 2022 में निकाला हुआ है तो साथियो आप इलकेशन फिस के बारे में बता दें आप इलकेशन फिस कितना मांगा हुआ है तो General OBC EWS का 200 रुपिया लगा है और AC ST का फिरी है एक भी रुपिया नहीं है और साथियो बता दें आनलाइन कफसे स्टार्ट हो जाएगा आनलाइन साथियो 13 जून 2022 से स्टार्ट हो गया है अनलाइन स्टार्ट हो गया है 13 जून 2022 से रजिस्ट्रेशन का लाश्ट डेट है सातियो 12 जुलाई 2022 तक आप लोग अनलाइन करवा सकते हैं तो सातियो देर मत करिए आप लोग जाएए अनलाइन कराईए और सातियो बता दें एज लिमीट की बारे में बात करें तो एज लिमीट 12 साथ 2022 से मांगा हुआ है जो मेनमम एज है 18 एर्स मेक्सिमम एज है 25 एर्स 18 से 25 वर्स जिसको छूट मिलता है जैसे OBC का 3 साल, AC, ST का 5 साल जनरल का तो नहीं मिलता है तो सातियो गुर्मेंट के इसाब से आप लोगो एज में छूट भी मिला है और सातियो बता दें 18 से 25 वर्स का जो मेनम एज 18 वर्स मेक्सिमम एज 25 वर्स हर कास्टेबल पोस्ट के लिए है यानि only कास्टेबल पोस्ट के लिए 18 से 25 वर्स और एसाइ पोस्ट के लिए बता दें सातियो तो 30 वर्स तक 30 वर्स तक के कंडिडेट अपलाई कर सकते हैं और सातियो बता दें इस वेल्टी बता दें योगिता क्या मांगा है एसाइ में एसाइ टेकिनकल में डिपलोमा होना चाहिए आटो मुबाइल मेकेनकल इंजिनियरिंग और आटो इलेक्टरिकल इंजिनियरिंग से डिपलोमा होना चाहिए तभी आप लोग एसाइ टेकिनकल में अनलाई करा सकते हैं और सातियो बता दें कास्टेबल टेकिनकल में दसवी पास सात में आईटी आईए आईटी आई एंसी वीटी से होना चाहिए सात में जिस टेड में आप लोग अपलाई करेंगे थ्री वर्स वर्क एक्स्प्रियंस यानि तीन साल का वर तीन साल का अनुभव भी होना चाहिए कास्टेबल टेकिनकल के लिए और साथियों बता दें वाकेंसी टोटल वाकेंसी 110 पोस्ट है और साथियों सब इस्पेक्टर टेकिनकल की जो वाकेंसी 22 पोस्ट है कास्टेवल टेकिनकल की 88 पोस्ट है और साथियों बता दें हाइट चेस्ट रणिंग मेल के लिए हाइट 165 सेंटिमीटर चेस्ट 75 से 80 सेंटिमीटर रणिंग 3.2 किलो मिटर 17 मिनट में यानि 3 किलो मिटर 3 किलो 200 मिटर 17 मिनट में कौलिफाई करना है और साथ यो फिमेल के लिए बता दें हाइट 175 सेंटिमीटर चेस्ट रणिंग नहीं है और साथ यो रणिंग बता दें 600 मिटर 9 मिनट में कौलिफाई करना है और साथ यो अगला जो भी वाकेंसी आएगा इस चैनल के माध्यम से मिलेंगे वनसी का आल जाविंदी चैनल को सब्सक्राइब करिए आल नोटिपिकेशन पर किलिक करिए ताकि आने वाला जो भी वाकेंसी हो इस चैनल के माध्यम से पता चले धन्यवाद साथ यो